इस pandemic के चलते हम नहीं तो कोई तो हमार रिष्टेदार या कोई दोस City scan कर चुका है कि यह City scan dangerous है है तो कितना dangerous है एम्सचिफ का कमेंड की एक City scan 300 X-ray जैसा है और फिर इंडियन मीडिया का response की 300 और नहीं 10 X-ray जैसा है यह दोनों ही गलत है आज हम जारेंगे धंक से कि CT scan कैसे चलता है 3D animations के मदद से तो गरिब सेंटी स्वागत है आज हम जारेंगे CT scan के बारे में हम ऐसे काफी लोग ने CT शब्स पुन सुना है बट हमें ना full form बता है ना काम कैसे करता है CT का मतलब है computer tomography या कुछ लोग इसे cat scan कहते हैं यानि computer assisted tomography tomography मतलब क्या tomography मतलब आप कुसी चीज को multiple slices में करके study करते हो तो बहुत सारे से layers में divide करके study करते हो जब हम CT scan की बात करते हैं तो आपने देखा ही होगा एक machine होता है जो डोनट से लने के बाद आपके क्या important है वो डोनट या वो मेंदुवड़ा के अंदर है क्या basic basic यह है अगर मैं उसे खोलू तो एक x-ray source है या x-ray tube जो भी emitter source है दूसरे side के उसके opposite side के उसके उपर detectors है बहुत सारे balanced है यह पूरा wheel या cylinder है यह rotate होता है अपने axis के उपर जो गजब है क्योंकि यह पूरी चीज kilo volts of voltage के उपर चलती है और एक invention है जिसका नाम है slip rings जो इसे enable करते ताकि घूमते घूमते consistently voltage supply कर सके तो जैसी घूमने लगता है बेट slowly अंदर लेकी जाने लगते है यह पूरा process जो है वह एक minute के अंदर खतम हो सकता है suppose lungs के लिए वगरा पर जस्ट आपको समझाने के लिए मैंने इस animation में सब slow कर दिया है दो result आता है वो एक spiral में आता है अब जैसे मैंने दिखा एक सरे पहले ही start होता है वैसे real में दो होता नहीं है एक सरे वहीं start होता है जहां आप setting किया जाता है ताकि lungs के उपर ही start हो पर मैंने animation के लिए ऐसे दिखाया है पर I think मैं इसे better way मैं explain कर सकता हूँ exactly spiral कैसे काम कर रहा है अब यह animation को ले लो अब यह आप देख सकते हो कि यहाँ पर एक light source है और बीच में कोई तो object है वो light उस object के उपर shine कर रही है अब यहाँ से आप देखके guess कर सकते हो कि यह एक शायद hexagon हो या कोई कोई बोलेगा कोई cube है कोई box है पर exact shape कैसे बता हम guess ही ले सकते है एक side से scan करके पर अगर मैं इस light source को slowly उसके around घुमाने लगो तो आपका human brain इतना intelligent है कि वो light के shape और shadow changes समझ जाएगा कि exact shape क्या है तो हम यही data जो x-rays create कर रहे है ऐसे goal घुमके body के around वो data ल बूफ करके हमें पूरा body का ऐसे spiral मिल रहा है जो हम बाद में लेके 3D बना सकते हैं उस पूरे चीज़ को 3D में बना सकते हैं या plot कर सकते हैं multiple layers में stack कर सकते हैं तो यह काफी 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 जादा interesting है अगर आपने मेरा जो demo देखा light वाला तो और CT scan और भी जादा हो highlighter देख सकते हो सेम चीज़ आपके blood के साथ भी किया जा सकते हैं आपको एक injection देंगे और फिर CT scan में हो सब highlight होगा तो काफी इंट्रस्टिंग है CT scan खुद में नो क्या बता कितने करोडों लाइफ बचा है CT scan ने early diagnosis करके कि किसी बी डिसिस का और यह जल्दी होता है मतलब question पर आते हैं जो कह रहे है कि 300 400 x-ray इतना हो सकता है CT scan या इंडियन मीडिया का क्लेम जो कह रहे है कि गलत है 10 scan में हो सकता 10 x-ray scan इतना value हो सकता है तो मैं तो कुछ से पढ़ा ही बट अगें डॉक्टर हर्ष जो एक radiologist है गुजरात में उन्होंने काफी कुछ समझा मुझे CT scan के बारे में कैसे काम करते हैं वगरा वगरा तो यह जो satisfying animation है background में वो चलता रहेगा और मेरी बात अभी तुम सुनो क्या मैं कहना चाहता हूं इसके बारे में यह important है बहुत important है तो अगर हम assume करें कि एक x-ray का dose करीब 0.1 mmSV है MSV है unit radiation measure करने का अगर हम assume करें 1 x-ray का है करीब 0.1 mmSV तो जब आप CT scan करें के for example lungs का तो आपके body type के उपर depending और वो सब काफी चीज़ों के उपर depending वो करीब 3 से 7 mmSV हो सकता है तो वो होता है करीब 30 से 70 times x-rays यानि 32 70 x-rays इतना हो सकता है बट अगेन मेरा number code करना गलत है Indian media का number code करना गलत है same with aims chief clear करते है aims chief का 300-400 थोड़ा जाधा ही होता है extreme case का तो वो तो गलत है ही बट यह जो हम media में reports जेकर है 10 का वो भी काफी misleading है क्यों समझाता हूं देखो एक साल में हमें जो background radiation मिलता है जो environment से वगएरा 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 वो करीब 7 MSV 6 MSV depend करता है इंडिया का exact numbers मेरे पास नहीं I don't think कोई research हुए प्रॉपर environment background radiation इंडिया का measure करने का तो एक सीटी स्कैन करीब एक साल का radiation kind of up समझ लो बड़ यह आपके age से related नहीं है आप यह मत सुचू कि एक सीटी स्कैन ले लिया तो एक साल कम हो गया आपके lives में से वैसी कुछ भी नहीं पर यह जो मैं उसने देखा रहेगा मेरा animation में जो अभी भी चल रहा है बेड का position बहुत define करता है कितना आपको dose मिलेगा तो अगर जो technician है वो इतना skill नहीं है और उसने बेड पोजिशन आगी पीछी कर दिया तो आपका dose बढ़ जाएगा बहुत बढ़ जाएगा कभी कभी टू टू टाइ low dose में दिया जाता है तो उस case में भी आपका CT जो radiation dose बहुत कम हो जाएगा अगेन मुझे number नहीं कोट करना है विकोज तो गलत होगा क्योंकि every machine जो बन रही है उसके भी generations है 5th generation 6th generation और machine के उपर बहुत dependent है कि कि कितना dose मिलेगा और फिर आता है अपने टेक्शिंट का skill कभी करते है आपके face के उपर या आपके कुछ reproductive organs के उपर वगरा radiation shield या एक लेड का shield डाल देते है ताकि वो exposed ना उस case में और भी कम होगा आपका radiation dose best है अपने डॉक्टर से पुछे कि आपके case के लिए loads possible है कि नहीं और फिर एक lab ऐसा ढूंडो जो loads accept करता है technician को पहले ही बोलो कि खतम होने के बाद आपको मिली सीवेट में MSV में आपका dosage value चाहिए आप उसका track रखो अपने डॉक्टर को भी बोलो और at the end of the day याद रखो ये एक risk benefit चीज है मतलब radiation उतना भी जादा नहीं है जितना लोग कह लेते हैं मतलब 7 मिली सीवेट is still reasonable पर इसका मतलब यह नहीं कि कि आप लेते जाओ डॉक्टर हर्श कह रहे थी कि काफी cases आते हैं जहां पर उनका अर्टी पीसर नेगिटिव आया पर वह respiratory problems दिखा रहे हैं मतलब बहुत कफ अगरा कर रहा और जब वह CT scan करते तब पता चलता है कि करीब 30-40% जो भी लंग डामेज है तो रिस्क benefit याद में सब मेंबर्स को बहुत शुक्रिये